मैं जान और मेरे प्यारी मामा मैं जान और मेरे प्यारे बाबा दादी मा सीट मर्यम अकर्मन भाई हमारी है प्यारी है स्वीट फैमिली मैं जान और हूँ पाँज साल का जानता गीत हूँ सारी ताल का अच्छी है प्यारी है हमारी फैमिली मिसाली है न्यारी है सारी फैमिली उस दिन मेर्थ हमारे घर आया मेर्थ के साथ खेले में बहुत मज़ा आया वान टू ट्री गो देखो जान मेरी कानी चीट गई चलो फिर से करते हैं रेड़ी हो तुम हाँ अब की बार में यह जीतूँगा तो चलो देखते हैं वान टू थ्री गो येस देखाना में जीत गया बच्चो खाना तयार है बेटा आकर खा लो आग्या दादी जान चलो मेर्थ चलते हैं मेर्थ और मुझे बहुत बूक लगी थी जल्दी से खाने की टेबल पर गए दादी जान बहुत अच्छा खाना बेनाती हैं हाथ धोया है ना मेरे बच्चो तुम लोगों ने जी हाँ नहीं जान बेटा खाने से पहले हाथ धोकर आओ बेटाने हाथ तो नहीं दोये थे पर उसते जूट को मुला बहुत शुक्रिया दादी जान खाना वाकी बहुत मज़ेका था वाके ही नूट दादी जान बहुत अच्छा था बहुत शुक्रिया मेरे प्यारे बच्चो चलो अब खेलो तुम लोग चलो मेर्ट चल के खेलते हैं ठीक है चलो चलते हैं खाने की बाद मेर्ट के साथ दुबारा खेला शुरू कर दिया मेरी गारी बहुत बड़ी है जान अब इस तजारा बच के दिखाओ तुम ये क्या किया तुमने ये अम्मी का गमला था मैं कुछ करता हूँ फिकर मत करो तुम इस पेज पर मेरे भाई में तस्वीर बनाई थी मेर्थ कोई बात नहीं फिर बना लेंगे इसके लिए कितना वक्त लगा है पता है तुमको केलते वक गमला गेरा दिया भाई की तस्वीर खराब कर दी कुछ में नहीं कूब पताना चाहा मगर मेर्थ ने बताने से रोक डिया किसी को मत बताना किये हमने किया लेकिन हैं हम से हुआ जूटन ए बोलना चाहिए लग पुछन ही होता बहुत चोटा सा जूट है किसी को पतानी चलेगा की यह हमने किया जान खेल कैसा जा रहा है ठीक तुम लोग कौन सी गेम खेल रहे हो गाड़ियों की रेस लगा रहे थे हम दोनों हाँ बहुत अच्छा मुझे भी ये खेल पसंद है दादी जान अगर किसी से गलती हो जाए तो क्यों उसको चुपाने के लिए जूट बोल सकते हैं नहीं मेरी जान जूट बोलना बहुत बुरी बात होती है जूट से हमेशा नुकसान ही होता है अंजाम कुछ भी हो इनसान को हमेशा सच बोलना चाहिए सच्चाई की ही जीत होती है दादी जान अगर जूट बोले से बड़े नराज हो तो बच्चे अगर हमेशा सच बोलेंगे तो बड़े कभी भी नराज नहीं होंगे क्योंकि बड़े बच्चों के जूट से नराज होते हैं सच से कभी भी नराज नहीं होते है दादी जान ने बताया कि जूट बोलना बुरी बात है तो मैंने कुछ सोचा मेर्ट दादी अमा से मैंने बात की हम उनको बतारे तो हमारी मदद करेंगी जूट बोले की जूट बोले की जूट बूरी बात होती है चलो अबी जाके दादी जान से बात करती है क्या सोच रहे हो हुँ नूर दादी जान जी मेरी बीटे क्या हुआ बुच्यो नूर दादी जान में जान के साथ थेल रहा था के मुझसे गंदा गिर गया इसको ठीक करने में हमारी मदद करेंगी दादी जान कमरा भी गंदा हो गया है बिल्कुल करूंगी बेटा वेरी गुड मेरा बच्चा सच बोलने पे मैं तुमको शाबाज देती हूँ चलो गमला ठीक करते हैं पर नेक्स टाइम धिहान से खेलना चलो देखते हैं गमले को क्या हुआ है आप बहुत अच्छी है दादी जान चलो मेरे प्यारे बच्चों आप चलते हैं मेरी दादी जान बहुत ही अच्छी है गमले को ठीक करने में हमारी मदद की अल्ला का शुकर है तुम्हारे फूलों को कुछ नहीं हुआ बस इसमें कुछ मट्टी और डाल देते हैं फिर ठीक हो जाएगा बहुत शुक्रिया दादी जान शुकर है गमला ठीक हो गया मैं आपका बहुत पसंद करता हूं दादी जान शाबाश मेरे बच्चो तुमने बहुत मदद की नूर दादी जान मादद करने के लिए आपका बहुत बहुत चुक्रिया वेलकम बिटा गमला पैले की तेरा ठीक हो गया मुझे और मेर्ट को बहुत कुछी हुई क्याश पक्रोजान ये बहुत अच्छी पाल फेंकी तुमने जान अब तुम हारी बारी खुशामदीद भाई जान थैंक्यू जान खुशामदीद मेर्ट तुम कैसे हो ठीक हो अच्छा हु मुराद भाई आपका बहुत चुक्रिया मैं काम से बाहर जा रहा हूं तुम दोनों मिलकर खेलो वो मुराद भाई क्या बात है मेर्ट वो मैं मैंने आपकी तक्स्वीर खराब कर दी सौरी की जरूरत नहीं है मेर्ट फिर बना लेंगे वैसे भी मुझे वो ज्यादा पसंद नहीं थी बहुत शुक्रिया आपका मुराद भाई उस दित दादी जान ने हमें समझाया के जूट बुलना बहुत बुरी बात होती है बाद में क्या हुआ वो बाद में बताऊंगा अब इस बुक में बहुत से पेजिस बाकी है सच बोलने वाला इंसा होता है पुर्सकू में हिर्बा इमानदार जमीर ऐसा पुर्सकू ताबीर जैसा सच बोलने वाला इंसा होता है पुर्सकू में हिर्बा इमानदार जमीर ऐसा पुर्सकू ताबीर जैसा ठीक रहो ठीक बनो अच्छी वक्त की तस्वीर बनो वक्त चेसा भी हो इमान चुनो खास रहो बुरे जूट के सामने रखो सच की आईने हर वक्त सच कहो सच रहो सच सुनो ठीक रहो ठीक बनो अच्छी वक्त की तस्वीर बनो वक्त चेसा भी हो इमान चुनो खास रहो बुरे जूट के सामने रखो सच की आईने हर वक्त सच कहो सच रहो सच सुनो